दोस्तो अगर मैं आप से यह पूछूं कि अमीर होना क्या होता है? अमीर कौन होता है? तो आप बोलेंगे जिसके महीने की इनकम 1.0,008.00 रुपए हैं वो जीयादा अमीर है कुछ लोग बोलेंगे जिसकी सेलरी 5.0,008.00 रुपए हैं वो जीयादा अमीर है ये इस बात पर depend करता है कि वो अपने पैसे को manage किस तरीके से करता है फोर एक चांपल मालो किसी वैक्ति की income एक लाक रुपिय है और वो अपने पैसे को स़ही तरीके से manage नहीं कर पाता है वो भीना कुछ सोचे समझे अपने पैसे को खर्च करते रहता है तो वह फ्यूचर में कभी भी अमीर नहीं बन सकता दूसरी तरफ कोई वक्ति जिसकी इंकम 25,000 रुपिय है वो अपने पैसे को सही तरीके से मैनेस करता है सोच समस्कर पैसे को खर्च करता है सेविंग करता है और साथ ही साथ अपने पैसे को सही जगा इंवेस्ट करता है तो वह अमीर बन सकता है तो दोस्तों अगर ये वीडियो आपको अच्छे लगी तो लाइक कर दे और पैसे से जुली हर जानकरे के लिए हमारे चैनल को सस्क्राब जरूर कर ले